फिर द्वारत वाड़ा स्वागत है, प्रोग्राम सचो साचोच, हंजी रग्टर साब, सब अगला मैसेज कि शिकागो इलिनाइज तू सरदार महावीर सिंग ओजला जीदा, एनने तो अड़े ग्यान अते कथन अंदाज नू बड़ा यूनेक किया है, ये तो हनो शिकागो भ उस दिवान दा जिकर किता है, जिस विच तुसी मुकल दीप नईयर नू चैलेंज किता सी, एनने पुच्छा है कि की खालिस्तान दी लहर विच खडोत नहीं आगी, अते जे जवाब हाविच है ता एक खडोत की में टुटेगी, है लोट साब, सब तो पहला महावीर सिंग जोजला जीदा बहुत बहुत तानवाद, उनने इसानों लिख है, और उनने लगपग सोड़ा सारा साल पुराणी जड़ी सारी कटनें उस दी वी यादा हनी करवाई है, कि कुल्दीप नईयर जड़ा के इंडिया दा हाई कमेशनल भी रह चुका है, इंगलेंड दे विच आजवी पर सिद पत्तरकार दे ताओर थे, उनने इंडिया पाकस्तान सारे अख़बारां दे विच शपदे ने, उनना दिना देव गौड़ा जड़े ने, वो प्राइम नेस्टर सी इंडिया दे और मीडिया दे विच भी खबरां सी, कि कुल्दीप नईयर नों अमरीका इंडिया दे विच एंबेस्टर बना के पर जा जायागा इंडिया दा हाई कमिशनर वो इंग्लेंड दे विच रह चुके ऐसी, लेकन क्योंकि हमेशा है शेख दोस्ती दा भी ड्रामा कर दे रहने ने, कुल्दीप नईयर, तो उननो ये ऐसी के उसी बार ले खालस्तानिया जाँ जड़े अजादी पसांदने उना नो किसे टेबल दे उत्ते लियाओ, जाँ इननो जड़े डिल्यूट करो, तो उस तो पहला इंग्लेंड जाई कमिशन दा चार्ज देंदे हैं, जा हाई कमिशनर होया है, वे कर चुके ऐसी, पासपोर्ट माड़े मोटे खोल दे, अ अपना चड़न नो अकीद है, और विचवाड के इंग्लेंड दे विच इनने काफी नुकसान कीता है, जा मैं ता उथे एक होड़ कैंप लगा हुआ है, यूथ देच गया है, जा मेरा कोई गुरदौरा साथ बलू मैं इंवाइट ने सी होया है, पर एथवार फ्री सी गु अना दा ना भी लिया है मेरा भी के जी पहला हो बोलन के खुलीब नहीं है जी सो ओ क्योंके एक डेलिगेशन रहके आया हुए सी उस तो प्रिविस शाम भी हो शिकागो जी उनना सुनील दा टैक्टर जी उनने भी पैदल मार्च बंबईी तो अमर सारता किता हुए ऐसी ते कि जी सो ओ शायद दिवांच ता उनना दे नाड नहीं सी लेकर यह सारा एक डेलिगेशन सी और मिशन नहीं ही सी कि यह अमरीका दे सिकानों दूसरी लिया हो थाले जी सो जार है उनना ने अनांदपूर दे मतेरी गाल किती का जी एक मीटिंग पॉइंट बंड सकता है गाल बा करना उने मारी हैं जी सो गुरूदी करपा नाड लोकल ता चलो संगदे विचे कारें दी गूंज नाड उस ती जो कैर गया हो दी परवानगी होई होई जी उदो अजे टीवी जा वीडियो जा दूजिया दा बहुतार वाजनी सी आडियो वी रील वाडियां चल दियां सी हो एकदाम होदी कैसेट भी त्यार होगी शेकागों गुर्दवारेज परबंद सी होना दे आटोमेटिक रिकॉर्डिंग दा जी और उना जमाने अच हजारां दी गिंड़ती जो दुनिया पार दे विचो कैसेट पांची आज तक भी कही जड़े ने उस स्पीच नो याद कर देने पचिक मिड़ी प्रेजेंटेशन सी सिख केस दे थले जिए जिए चमया होना दा तोड़े है सारा जो पंजाब पंजाबी अदा सी ना नो दस्या भी तो अड़्या की तुसी कीता है तो खालस्तान दे निशाने प्रती जड़ी है अपनी क्लैरिटी दे नार अपने स्टेंड नो सपष्ट कीता है सो अजला साब बहुत बहुत अन्वाद के तुसी उस दिनवी दिवांच बैठे सी बाकी तो इना दा स्वाल के की खालस्तान दी लेर जड़ी है उपनी मुमेंटम खो चुकी है तो खड़ोत असी कहनने है तो जे जवाब उनने किया है कि भी ह हाँ चाहे भी खड़ोत चाहे तो फिर इनों के में तोड़े आ जाए तेखो बेशा का सी खड़ोत शब्द पंजाबी दा बड़ा रिच शब्द है कही कुछ कैद अन्द है खड़े हो जाना है जहां जो कुई बहुत विजिबल ना लगे इदे दो कारण ने क्योंकि एक त सक महाल स्टेट टर्रिजम दे थले बढ़ा हो ऐसी तो जे उद्दर कोई चार मर्दे सी जाए इदर मर्दे सी तो लोग समझे दे सी कि मूवमेंट चल रही है तो जो सरकार ने वरी हैवी हैंड़े ली आईरन फिस्ट दे नाड उननाने लोई दे पंजे दे नाड और सारी बैमान तो और तरीके लोग तंतरी कदरां कीमता नो बिल्कुल चिके थे टांके एक पूरी नसली मुकात थी सिख यू थी सो जाहर है कि जड़ी रिजिस्टेंस स्टेट फर टैट स्टेट टेरर दे जवाब नौजवना वनों आ रहे सी ओ खत्म हो गई क्योंकि लाग गया कि जी उत्ते ताहुन कुछ हो नहीं रहा है फिर सरकार ने कि बहुत पीस हो गई शांती हो गई काड़ा दौर खतम हो गया अतंकवाद खतम हो गया तो उस प्रॉपेगेंडे नों ही साड़े लोका ने भी बाय कीता है किसे हाथ तक पर यह वीरता है सिंसियरली प साड़ा किसे वलों बाना फड़ना किसे भी मुल्क वलों फिर नौजवाना दा पावकों के इस पास से अपनी जानता दाते लादना पर कोई लॉंग टर्म स्ट्रेटजी दा ना होना जड़ी कि हर एमोशनल मुवमेंट जड़ी पहली स्टेई ते दरबार साथ ते हमले तो साड़ी मुवमेंट मुल्टी डाइमेंशनल हुई है और खास तो और ते यंगर जनरेशन दे हवाले ना जे लंडन वरगे शेयर चिक प्रोटेस्ट देवी चारी-पजार सिक जून दे पहले हफ़ते हों दे ने ये तक कई गुणा नंबर जयाद है जदो असली जून 84 हु जा आज प्रोफेसर पुलर्द है जा हुन इवन सजन कुमार्द नो दी एक्वेटल दा केस हुई है जिमें रिस्पॉंड दुनिया पर चिक थे हुन इना दी प्रॉब्लम ताई है जो दो कोई एक्टिविटी हुन दी है जे पंजाब जो बादल ने अपनी ताकत रखनी है जाके दिली का तचम दाजी खालस्तानी आ जान के वापस नहीं ता अब है एक पाउरफुल हो गए उन एक पासे जड़ा दुश्मन है उन ता उटदा है बड़ बड़ा के रात नो उन ता चार पस जफेरे खालस्ताना ज़रा आ उन उन जड़ा एक नॉबल काम में है कांग इस्टिक इशूज नू सिखाना ने सबन देते चुके गाए उन्हा नू लगदा है खारस्तान बांगे सो दुश्मन साड़ा जड़ा है उस दा खौफ उस दा रियक्शन हर सिचुएशन थे एही अपने आप देविच सबूत है के खडोत नहीं आई है और जो यंगर देख लो कैन के के जी उन्हा नहीं देव पौईजन दा माइंड्स आफ यंग्स्टर्स उन्हा देविच जहर पार दते हैं उन्हाद वो एडिमिट कर देने के गाले एक जैनरेशन दी नहीं है जड़ी चरासी जियों दी सी उन्हा दी अगली जैनरेशन ने भी चंडा चु आरच फेरे फैली हैं अगली जैनरेशन भी चंडा बरदार बनी हैं और अगे नारों जड़ी साड़ी बिलकुल पहला पावक पहुंच सी अकाल तकते हमले देना आर जड़ी शुरू हुई उदेच असी भी सियाने हुए है विजडम भी है सिर जोड के बैंड दी गाल भी ह है साज दी गाल भी है सो मुविमेंट साड़ी ऑन ट्रेक है और असी अपनी मंजले मक्सूद खालस्तान दी प्राप्ती तक विद गुरूज ग्रेस गुरू दी बक्षश नार इस सफर नो जारी रखा लिए हैं जारी जारी रखा हैं यह मैसेज सेड़नी अस्ट्रेलिया त के सीजिए दा है एननों प्रोग्राम सचो सच बड़ा मेयारियत ग्यान पर पूर लगदा है एनना सवाल है कि खालस्तान दे केस नो कोई अंतर रास्ट्री मानता हासल है कि किसे वड़ी शक्ती दी मदद तूं बीना ए निशाना हासल किता जा सगदा है सब तो पहला वीर मनपरीत सिंग जी टेसी और अन्दा बहुत बहुत अन्वाद उनने सानु सिड्नी तो लिखे और बड़ा उनना दा वैलिड सवाल है क्योंकि आम मन्या जान दा है कि नेशन ता उदों ही क्रियेट होंदे ने दो वड़ीया ताक्ता चोंदी है जे अमरीक ने इंटर्वीन किता है बॉस्निया दे मामले थे बॉस्निया अर्ग विई ने को शोवज बी इंटर्वेंशन हुई इस तरह जह ईस्ट गयो अबंगलाधेश वीसलigh बढ़े आगे इंडियाने फाज पेज के दो हिस्स्यां इतोड़ देता है बाकिस्तानूं सो जार झे कि साड़े इस काईमी दे विच और जिमें पहले वीर ने लिखिया ऐसी चाइना जे नार जा दुझे इस विड़े जिमें डिरेक्ट आंसर देना हुए भी इस विड़े सानु किसे देशती हमायत हासल नहीं है जिदा कि डिरेक्टली खालस्तान बरान दे विच इंट्रेस्ट हुए और वो किसे हद तक भी जा कि उस मदद करने दे लिए त्यार हुए यह पहला गल पर हलात जिड़े ने जिए अमरीका दो हजार चौदा जा अफगानस्तान जो निकल रहे है इंडिया अफगानस्तान रिलेशन्शिप जिड़ी हो समय दे सी कि अमरीका उते सिमिट कर दे गाओ टूट गई चाइना नारस बंदा दी गालसी करके आएं पाकस्तान दे विच जड़ी है एक नवी अवेरनेस है क्योंकि इंडिया उते बिलोचस्तांच इंटर्फियर कर रहे है और पाकस्तान दे विच भी सिखान देले हमदर्दी है जे अमरीका च अमरीकन कांग कि विच एक लगाफ यह है कि दोनों गैर जमेवार न्यूकलियर ताकतानें इंडिया और पाकस्तान खालस्तान ऐसे बफर स्टेट दोना दे विच आड़े और एक हजार साल दी दुश्मनी है घुलाम और रूलर दी मेंटलिटी है इसी ऐसे बफर स्टेट इना दोना मुरक सब्सक्राइब करते हैं जड़ा के पीस दे प्रॉस्परिटी दे शांती दे जो एगल जदो अमरीका नो समझ आ जाएगी चीन नो भी समझ आ जाएगी के पाई एही जो दलाई लामे नो खड़ा कर सकते ने फेक साड़ा ते जैनियून केस है जो मेरा ख्याल है भी उदे लही एक मोमेंटम बनानी पाएगी जदो असी उस द्रड़ता दे नाड़ खलो जांगे कौम जड़िया उसलेगी फुली वचनबाद होएगी तो इंटरनेशनल सपोर्ट उदे चो निकलेगी और एह हमेशा इस तरहीं होंदे जी डव्टर साब होन लेने एक शोटा ये ब्रेक वीर सुसादप प्रोग्राम इस तरहां वेक देरों मिल दे एक शोटा ये ब्रेक दुबाद